Welcome back to our channel Ab Padhega India. आज हम स्टार्ट करने वाले प्रतिशत चैप्टर का तीसरा पार्ट, जो कि अभी स्टार्ट करेंगे। अच्छा, आप लोगों का मैंने कुछ कमेंट्स देखा, उसमें था कि मैडम वो ज़्यादा स्पीड में मैं सॉल्यूशन बता रही हूँ, उसके लिए सॉरी। अभी कोशिश करूँगी कि मैं थोड़ा सा जब क्वेश्चन सॉल्व करवाते रहूँ तो थोड़ा स्लो हो जाऊँ। दूसरा कमेंट था कि हिंदी में भी होना चाहिए या हिंदी में बेटर रहेगा। तो देखिए, क्वेश्चंस मैं आप लोगों को हर चैप्टर का कुछ क्वेश्चन हिंदी में भी बताऊंगी, कुछ इंग्लिश में भी बताऊंगी, और उसके बाद फिर देखेंगे, क्योंकि मैं अलग-अलग जगह से इकट्ठा करती हूँ क्वेश्चंस को और उस अनुसार से आप लोगों को बता रही हूँ, ऐसा जिससे मतलब रिलेट करके मैं और भी क्वेश्चंस को समझा सकूँ, ऐसे क्वेश्चंस को मैं ला रही हूँ। तो इस कारण से ऐसा हो रहा है। आज हम पूरा का पूरा हिंदी में क्वेश्चंस देखेंगे प्रतिशत का। ये I think last होना चाहिए हमारा लेक्चर। चलिए, प्रतिशत का बेसिक कॉन्सेप्ट तो हमने कल ही समझ लिया था। अब कुछ ट्रिक, ट्रिक बेस्ड आप लोगों को बताने जा रही हूँ मैं। उसमें है, जैसे नॉर्मल होता है कि जब हमें प्रतिशत अगर मान लो निकालना है, है ना, जब प्रतिशत निकालना हो तो हम क्या करेंगे, सौ से गुना कर देंगे, एकदम नॉर्मल सा सेंस में होता है ना। कभी-कभी हम एग्जाम में जब जल्दीबाजी में होते हैं, हमारे पास लास्ट का कुछ सेकंड बचा हुआ होता है, वैसे सेंस में थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है हमसे, तो वैसे समय में ये सब चीज़ काम आता है। तो इसमें क्या है कि जब प्रतिशत निकालना हो तो हम क्या करेंगे, सौ से गुना करेंगे। मतलब चौबीस साठ का कितना प्रतिशत है, तो चौबीस बटा साठ और गुना हम सौ कर देंगे, है ना, किया ना, तो चालीस प्रतिशत निकल जाएगा। वही अगर प्रतिशत दिया हो, प्रतिशत दे रखा हो, नंबर निकालना हो, तो हम सौ से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। जैसे क्या है कि नब्बे का तीस प्रतिशत कितना होगा, तो नब्बे और गुना तीस बटा सौ, ओके। ये बे-, बिल्कुल बेसिक सी चीज़ है, पर कभी-कभी होता है एग्जाम में थोड़ा सा ऐसा हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है, क्योंकि मैं भी एग्ज़ाम दे करके आगे आई हूँ तो मुझे पता है कि क्या क्या गड़बड़ियाँ होती हैं। तो इस कारण से ऐसे थोड़े छोटे-छोटे चीज़ आप ध्यान में रख सकते हो। अभी आगे है, जैसे नॉर्मल सा चीज़ है जो हमने अभी आपको बताया, पहले भी बताया था कि वृद्धि, कमी, ऐसी बातें कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स के बारे में हमने बताया थे। बहुत सारी चीज़ें पिछले दो वीडियोस में बताए हैं, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हो। प्रतिशत का जो पार्ट वन पार्ट टू है वो आप देख सकते हो। अब है कि अगर मान लो कि सौ में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो कितना हो जाएगा। हम अगर ट्रेडिशनल मेथड से निकालें कि हंड्रेड प्लस हंड्रेड का दस प्रतिशत ऐसे करके निकाले तो, लेकिन अगर टोटल नंबर ही सौ होता है तो इसमें टेन परसेंट वृद्धि का क्या मतलब है, एक सौ दस हो जाएगा, दस परसेंट कमी का मतलब है नब्बे हो जाएगा, है ना।
अभी आगे हम क्वेश्चन देखते हैं। जैसे पहले भी ट्रिक में बताया आपको कि अगर प्रतिशत निकालना हो तो सौ से गुना करेंगे, तो यहाँ पर कर दिया ना गुना, चौबीस बटा एक सौ बीस गुना सौ। और अगर हमें क्या करना है, प्रतिशत, प्रतिशत दिया हो, नंबर निकालना हो तो सौ से भागा देंगे, है ना। अब है फ्रेंड्स, हम हमेशा ध्यान रखेंगे अगर किसी का नंबर प्रतिशत निकालना हो या कुछ भी करना हो तो ऑलवेज हमारा जो यूनिट होगा ना, जो भी नंबर दिया हो उसका यूनिट सेम होगा। जैसे डेढ़ सौ ग्राम तीन के जी का कह रहा है यहाँ पर, तो तीन के जी को या तो हम डेढ़ सौ ग्राम को इसको क्या करेंगे, कन्वर्ट कर देंगे केजी में, या फिर केजी को कन्वर्ट कर देंगे ग्राम में, जो कि यहाँ पर किया है, है ना। अब अगला क्वेश्चन हो गया कि 2000 का 12 प्रतिशत का 20 प्रतिशत। अब यहाँ क्या कह रहा है, 12 प्रतिशत का 20 प्रतिशत कह रहा है। पिछले पिछले टॉपिक में हमने क्या बताया था कि पहले 10 परसेंट बढ़ता है फिर 10 परसेंट बढ़ता है, तो क्या करेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या कर रहा है कि इसका इतना प्रतिशत का इतना प्रतिशत, यानी कि तब तो हम नॉर्मल मल्टीप्लाई करते जाएंगे, चाहे ये 10 बार इतना प्रतिशत इतना प्रतिशत आ जाए, ए प्रतिशत आ जाए, बी प्रतिशत आ जाए, तो हम क्या करेंगे, नॉर्मल मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे, है ना। हाँ, अब है कि ये चीज़ तो मैंने पिछले में ही आपको बता दिया, पूरा लिस्ट ही दे दिया था। दो बटा पाँच है तो दो बटा पाँच को कितना प्रतिशत बोलेंगे, चालीस प्रतिशत। दो बटा पाँच गुने सौ, चालीस प्रतिशत, ये लिस्ट में मैंने दे दिया। और फ्रेंड्स आप लोग ना वो लिस्ट जो मैंने दिया है चार पाँच बार रिवीजन कर लो, क्योंकि वही अभी फिर से मैं कहूँगी कि ये सारे चीज़ कब काम आते हैं, at the last moment of your examination, जब आपके पास टाइम ना हो तो वैसे समय में ये बहुत ही यूजफुल होता है। अब है किसी संख्या का सोलह प्रतिशत अड़तालीस है। अच्छा, कोई भी संख्या होता कितना है, सौ प्रतिशत होता है। सोलह प्रतिशत अगर दे रखा है, एक प्रतिशत निकाल लेंगे, फिर क्या निकाल लेंगे, सौ प्रतिशत निकाल लेंगे। ओके, अब है कि किसी संख्या का छः सौ पूर्णांक है, पूर्णांक अंक है, एक विद्यार्थी चार सौ अस्सी प्राप्त करता है तो कितना प्रतिशत होगा। पहले भी क्या बताया कि प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुना करेंगे, यानी चार सौ अस्सी बटा सौ गुना, सॉरी चार सौ अस्सी बटा छः सौ गुना सौ, अस्सी प्रतिशत वो हो जाएगा। अब है कि किसी कक्षा में, किसी कक्षा में पाँच सौ विद्यार्थी हैं, चार सौ पचास पास हुए तो फेल का प्रतिशत पहले हम निकाल देंगे कि कितने लोग फेल हुए और फिर उसका क्या करेंगे, प्रतिशत निकाल लेंगे, है ना। अगला क्वेश्चन है कि किसी कक्षा में दो हज़ार विद्यार्थी हैं, यदि लड़कों का प्रतिशत साठ है तो लड़कियों की संख्या ज्ञात करें। ओके, संख्या ज्ञात करने का रहा है तो पहले तो साठ प्रतिशत अगर लड़के हैं तो चालीस प्रतिशत लड़कियां हो जाएंगी।
दो हो जाएंगी ना। अब चालीस प्रतिशत का, दो हज़ार का चालीस प्रतिशत निकालने का रहा है, दो हज़ार का चालीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, आठ सौ, आठ सौ लड़कियां हो जाएंगी। अब कह रहा है कि किसी व्यक्ति द्वारा उसकी आय का दस प्रतिशत शिक्षा पर, बीस प्रतिशत भोजन पर, चालीस प्रतिशत कपड़ों पर खर्च किया गया, तो बचत। अभी देखो कितना प्रतिशत उसने खर्च कर लिया, सत्तर प्रतिशत, टोटल होता कितना है, सौ प्रतिशत, यानी तीस प्रतिशत क्या बचत है उसकी। और यही तीस प्रतिशत तो सत्ताईस सौ है, यानी एक प्रतिशत निकाल देंगे, फिर हंड्रेड प्रतिशत निकाल देंगे, डन। अगला क्वेश्चन है कि किसी चुनाव चुनाव को जीतने वाले उम्मीदवार को साठ प्रतिशत वोट मिले और वह अठारह सौ वोट से हार गया। अच्छा आप देखो टोटल वोट हंड्रेड प्रतिशत, साठ प्रतिशत मिलता है तो हार हारने वाले को कितना मिलेगा, चालीस प्रतिशत, यानी बीस प्रतिशत का डिफरेंस हो गया ना। और यही बीस परसेंट का डिफरेंस कितना है, अठारह सौ है, तो कितना हो जाएगा, एक प्रतिशत बराबर नब्बे, यानी कि हंड्रेड प्रतिशत बराबर नौ हज़ार। अगला क्वेश्चन है कि किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए चालीस अंक लाना अनिवार्य है, ओके। एक विद्यार्थी बत्तीस प्रतिशत अंक लाता है और चौबीस अंकों से फेल हो जाता है, तो पूर्णांक निकालना है, चालीस प्रतिशत लाना है, है ना, चालीस प्रतिशत लाना है और विद्यार्थी लाता कितना है, बत्तीस प्रतिशत, यानी लाने से आठ प्रतिशत कम ला रहा है वो, है ना, डिफरेंस दोनों का आठ प्रतिशत हो गया। तो आठ प्रतिशत बराबर कितने अंकों से फेल होता है वो, चौबीस, तो एक प्रतिशत बराबर तीन, यानी कि हंड्रेड प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट ही तो पूरा प्रोग्राम होता है पूर्णांक, तो हंड्रेड प्रतिशत तीन सौ हो जाएगा। अब है किसी परीक्षा में अस्सी प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी में पास हुए, पचासी प्रतिशत गणित में, अस्सी प्रतिशत क्या हुए, हिंदी में पास हो गए, गणित में पचासी प्रतिशत हो गए, तो फेल तो फेल का प्रतिशत ज्ञात करना है। अच्छा कल भी हमने आपको बताया था ना, जो जो लास्ट लेक्चर था उसमें हमने यूनियन इंटरसेक्शन करके बताया था ना, N A union B minus A, वो बताया था ये सारा चीज़। तो आप तो ये चीज़ देखो, पहले तो इसको इस तरीके से समझ लो, हिंदी हिंदी में अस्सी और गणित में पचासी, यानी टोटल एक सौ पैंसठ हो गए, ठीक है। दोनों में कितने, दोनों में पास हुए पचहत्तर प्रतिशत, यानी कि एक सौ पैंसठ माइनस पचहत्तर तो कितने हो गए, नब्बे प्रतिशत हो गए। ये नब्बे प्रतिशत क्या है, ये तो पास है ना, तो फेल टोटल तो हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड माइनस नाइन्टी यानी टेन परसेंट क्या हो गए, फेल हो गए।
एक गांव में, एक गांव की जनसंख्या आठ हज़ार है, यदि प्रति वर्ष दस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो दो वर्षों में क्या हो जाएगा। अच्छा, कल हमने आपको बताया था ना दस परसेंट यानी आर वन आर टू वाला फॉर्मूला बताया था, है ना, R one R two R one R two, जब कंजर्वेटिव बढ़ता हो तो R one plus R two plus R one into R two by hundred, यानी दस प्लस दस प्लस दस गुना दस सौ बटा सौ यानी कि एक, यानी टोटल कंजिक्यूटिव कितना हो जाएगा, इक्कीस परसेंट हो जाएगा। तो ओवरऑल हम निकाल सकते हैं आठ हज़ार का, यानी आठ हज़ार का इक्कीस परसेंट एक्स्ट्रा यानी कि एक सौ इक्कीस परसेंट बटा सौ, ये कितना आ जाएगा, सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फ्रीज का मूल्य बारह हज़ार आठ सौ है, यदि प्रति वर्ष बीस प्रतिशत अवमूल्यन हो तो दो वर्ष पहले इसका मूल्य क्या था। क्या करेंगे, बीस परसेंट का अवमूल्यन है ना, ओके, सेम चीज हम माइनस बीस ऐसे कर सकते हैं, बीस परसेंट कम हो रहा है तो माइनस बीस माइनस बीस और माइनस माइनस प्लस बीस गुना बीस बटा सौ, यानी माइनस चालीस प्लस चार यानी कि माइनस छत्तीस, छत्तीस परसेंट ओवरऑल कम हो जाएगा, है ना। अभी देख लो ये तो बाद का दिया हुआ है, तो हम ऐसा कर सकते हैं, स्टार्टिंग का अगर एक्स होता तो एक्स का छत्तीस परसेंट कम हो रहा है ना, टोटल सौ परसेंट होता है, यानी कि कितना हो गया चौंसठ परसेंट, तो एक्स का चौंसठ प्रतिशत यानी चौंसठ गुना सौ बराबर कितना हो जाएगा बारह हजार आठ सौ, कट करेंगे तो हो जाएगा एक्स बराबर बीस हजार। ओके, ये आंसर आ जाएगा, है ना। ये मेथड फ्रेंड्स दे रखा है, लेकिन ये थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है बड़ा इसमें सॉल्व करना, और वो हमारे पास जब पता है हमें कंजिक्यूटिव का तो हम इतना लंबा प्रोसेस क्यों अपनाएं। अगला है कि किसी संख्या में पहले बीस प्रतिशत वृद्धि की जाती है और बाद में बीस प्रतिशत कमी की जाती है। सेम रूल अप्लाई करेंगे हम, क्या करेंगे जो हमने पहले किया था, है ना, कि कमी की जाती है, संख्या के मान में कितने प्रतिशत का चेंजिंग आएगा। अच्छा, आप ये देख लो कि पहले क्या किया, पहले बीस प्रतिशत बढ़ा दिया, है ना, अब क्या किया, बीस पर, अब बीस प्रतिशत बढ़ा दिया और उसके बाद क्या करता है, उसका बीस प्रतिशत का कमी कर देता है, बढ़े हुए के बाद बीस प्रतिशत यानी एक सौ बीस का बीस प्रतिशत कमी है ना, बीस प्रतिशत कमी मतलब अस्सी प्रतिशत, बारह आठ छियानवे प्रतिशत कर देता है, है ठीक है। तो संख्या के मान में कितने प्रतिशत का परिवर्तन किया जाएगा? तो संख्या के मान में चार प्रतिशत का परिवर्तन आ गया। यहाँ पर जो दे रखा है ना, ये इसने क्या किया, इसने लगता है गलत निकाल दिया है, गलत वैल्यू पर इन्होंने निकाल दिया है, तो ये गलत हो गया। ओके, इसने क्या किया कि दस परसेंट सीधा घटा दिया, उस पर गलत हो गया। अच्छा, सेम चीज़ हम अप्लाई कर सकते हैं। क्या था कि बीस प्रतिशत बढ़ाया यानी कि प्लस ट्वेंटी परसेंट और माइनस बीस परसेंट कम कर रहा है, प्लस माइनस माइनस यानी कि चार सौ बटा सौ, ये से तो ये ख़त्म हो जाएगा, यानी ये यहाँ से भी निकाल सकते हैं कि चार प्रतिशत हानि होगा, है ना। अच्छा फ्रेंड्स, हाँ सॉरी, ये देखना आप, आयत वाली जो बात है वो हमने कल भी आपको बताया था कि आयत का लंबाई यानी लंबाई में वृद्धि हो रहा है, चौड़ाई में कमी हो रहा है, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल ए इंटू बी होता है, तो आर वन आर टू वाला फॉर्मूला लग जाएगा, है ना। तो आर वन यानी वृद्धि ten percent minus ten percent कमी चौड़ाई में, और minus plus minus minus ten into ten divided by hundred, ये से ये कट गया, ये तो ख़त्म ही हो गया, माइनस वन आ गया, माइनस वन परसेंट यानी कि एक प्रतिशत की कमी हो गई। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, चीनी के मूल्य में बीस प्रतिशत कमी हो जाने पर खपत कितने प्रतिशत करे कि आप अपरिवर्तित रह जाए, है ना। अपरिवर्तित रहने की बात कर रहा है, तो कल भी हमने आपको इस तरीके का क्वेश्चन डिस्कस किया था। कल आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाले मेथड से इस तरीके का क्वेश्चन डिस्कस करके बताया था। आज चलो हम दूसरे तरीके से देख लेते हैं, इसे इसी तरीके से हम देख लेते हैं। कल तो हमने एक रूल बता दिया था, आज दूसरा रूल देख लेते हैं। अच्छा आप देखो, सौ मान लो कि मूल्य पहले सौ था, ठीक है, अभी क्या हुआ, चीनी के मूल्य में सौ प्रतिशत की कमी आई है, ठीक है। तो अब खपत हम क्या करेंगे, खर्च बढ़ा देंगे, तो उससे कि सौ रुपये ही खर्च आना चाहिए, है ना। तो टोटल कितना हमने बढ़ा दिया, बीस बढ़ा दिया, कितना से बढ़ाया, तो अस्सी से बढ़ाया गुना सौ यानी पच्चीस प्रतिशत अगर हम अपनी खपत बढ़ा देते हैं तो मूल्य टोटल जो है वो अपरिवर्तित। अच्छा अगला हम देखते हैं क्वेश्चन, ए की आय बी से बीस प्रतिशत अधिक है तो बी की आय ए से कितना कम होगा। अच्छा ये क्वेश्चन भी हमने कल दूसरे तरीके से बताया था, एक बहुत ही इजी तरीके से बताया था। तो एक ही रूल को आप बार बार देखना चाहोगे या दूसरे रूल को हम बताएं? चलो आप दूसरे रूल को अभी फ़िलहाल देख लो। अच्छा ए मान लो कि बी हम देखते हैं सौ, तो ए एक सौ बीस हो गया, है ना। तो बी कितना ज़्यादा है, बी की आय ए से कितना ज़्यादा है, सॉरी बी की आय ए से कितना कम है, तो कम कितना हो गया, माइनस ट्वेंटी, और कितना से ए से यानी वन ट्वेंटी बाई हंड्रेड इतना हो गया, है ना। अभी अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि किसी 400 लीटर विलयन में 10% पानी है तो इसमें कितने लीटर पानी मिलाया जाए कि पानी 20% हो जाएगा। अच्छा, अब आप ध्यान से सुनना, इसमें क्या है, पहले मान लो विलयन में नमक और पानी था, नमक 90 था, पानी 10 था। अब बाद में क्या कह रहा है कि पानी 20 हो जा रहा है। अगर पानी 20 है, 20% अगर पानी है तो 80% नमक हो जाएगा। अब आप ये सोचो कि हमने मिलाया क्या है, हमने तो पानी मिलाया ना, हमने नमक नहीं मिलाया, यानी नमक हम हमेशा क्या करेंगे, सेम करेंगे। अच्छा, नमक को सेम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, नमक को सेम करने के लिए हम ऐसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्या। यहाँ अगर रेशियो देख लिया जाए नाइन इज टू वन है और ये फोर इज टू वन है, यही है ना। लेकिन हम नमक तो मिला नहीं रहे, तो नमक को हम इक्वल कर सकते हैं। नमक को इक्वल करने के लिए ऊपर में 4 से मल्टीप्लाई कर दे और नीचे में 9 से मल्टीप्लाई कर दे, तो कोई दिक्कत नहीं ना, नमक क्योंकि हमारा सेम ही है। तो 36 4 और 36 5, सॉरी 36 और 9। अच्छा फ्रेंड्स, अब आप ये बताओ, ये जो 40 है, 40 है, ये जो पहले वाला है, ये 40 बराबर तो 400 लीटर है ना, ये 40 बराबर 400 लीटर है, ठीक है। तो एक बराबर कितना हो जाएगा, एक बराबर 10 लीटर हो जाएगा, कोई दिक्कत। अब आप ये देखो कि हमने यहाँ पर 4 था पहले हमारे पास पानी, और अब पानी कितना हो गया, 9, यानी कि 5 यूनिट बढ़ा, 5 यूनिट बढ़ गया ना। अगर एक यूनिट बराबर 10 है तो 5 यूनिट बराबर 50 है, यानी हमने कितना मिक्स किया, पानी 50 लीटर मिक्स कर दिया। इसमें कोई दिक्कत? ओके। किसी भिन्न के अंश में 10% वृद्धि करे और हर में 10% की कमी करे तो परिणाम इतना प्राप्त होता है। मान लेते हैं कि कोई भिन्न कितना है, ए है, और उसका ए बटा बी है, ठीक है। तो अंश में यहाँ देखिए, अंश में अगर 10% की वृद्धि करें तो 110 हो जाएगा, हर में 10% की कमी मतलब 90 हो जाएगा, और इतना बराबर कितना दिया है, ग्यारह बटा पंद्रह। पता है फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चन को दो तरीका, एक तो हम नॉर्मल ऐसे बना सकते हैं, दूसरी बात है कि हम क्या करेंगे ऐसे सेंस में ऑप्शन से भी चल सकते हैं।
ऑप्शन से हम बना सकते हैं, सॉरी ऑप्शन के अनुसार चल सकते हैं। ओके, यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब देख लो आप, ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा, जीरो का जीरो कट गया, तीन तीन नौ, तीन पचे पंद्रह, ये तीन ऊपर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी ए बटा बी बराबर क्या हो जाएगा, तीन बटा पाँच हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे कि किसी परीक्षा में कुछ विद्यार्थी हिंदी विषय लिया, लिया, कुछ अंग्रेजी लिया, कुछ ने दोनों लिए। यदि 80% विद्यार्थियों ने हिंदी विषय लिया और उससे आधे विद्यार्थी ने अंग्रेजी विषय लिया, यानी कि आधे यानी कि 40 लोगों ने, तो कितने लोग दोनों लिए। ठीक है, अब आप ये देखो बेन आरेख वाले से भी बना सकते हो जो कल बताया था। अभी देखो प्रतिशत का मतलब सौ, अस्सी ने मान लो हिंदी ले लिया और उसके आधे ने यानी चालीस ने मान लो कि इंग्लिश ले लिया, तो टोटल कितने हो गए एक सौ बीस पर प्रतिशत कितना होता है, प्रतिशत तो सौ होता है ना, तो एक सौ बीस माइनस सौ यानी बीस प्रतिशत दोनों लिए। ओके, अगला क्वेश्चन है कि चीनी के मूल्य में बीस प्रतिशत वृद्धि हो जाने से के कारण कोई व्यक्ति पाँच सौ रुपये में पाँच के जी चीनी कम खरीदता है, तो चीनी का मूल्य क्या होगा। अच्छा आप ये बताओ, पाँच सौ रुपया दस है, अगर मान लो वृद्धि हो जाती है, ठीक है ना, बीस प्रतिशत वृद्धि होने का मतलब है अगर सेम खरीदता तो उसे कितना सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता है, पाँच सौ का ट्वेंटी परसेंट, भाई ट्वेंटी परसेंट ही तो एक्स्ट्रा लग रहा है, तो ये कितना सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता है ना, सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता। अब है कि सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता और वही सौ रुपये में क्या है, कितना के जी वो चीनी खरीदता, पाँच के जी ना, यानी कि बीस रुपये के जी चीनी का मूल्य हो जाएगा, चीनी का बढ़ा हुआ मूल्य हो जाएगा। ओके, अब हो गया कि रमन की सैलरी पचास प्रतिशत कम हो गई, उसके बाद पचास प्रतिशत बढ़ गई, ठीक है, तो उससे कितना प्रतिशत का नुकसान हुआ। अब आप देखो नॉर्मल सी चीज़ है, पचास कम हुई, पचास बढ़ गई और माइनस पचास गुना पचास बटा सौ, आर वन आर टू वाला से जीरो से जीरो कट गया, ये से ये खत्म हो गया, माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी कि पच्चीस प्रतिशत की कमी हो गई ना। अब है कि six point four zero point zero four का कितना प्रतिशत है, जब प्रतिशत रहता है तो हम क्या करते हैं, गुना करते हैं, ठीक है, तो उसको जब हम निकालेंगे तो क्या करेंगे, इतना हो जाएगा, इतना गुना सौ करेंगे तो इतना हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा। कंसेक्यूटिव वाला अभी हमने बता दिया था, चाहे कितने बार भी रहे कि इतना प्रतिशत, इतना प्रतिशत, इतना प्रतिशत, उतने बार मल्टीप्लाई करके और सौ से डिवाइड कर देंगे।
अब है ऐसा क्वेश्चन भी फ्रेंड्स हमने बता दिया है पहले, बयालीस प्रतिशत अट्ठाईस प्रतिशत के बीच का अंतर दो सौ दस है। पहले तो हम Percentage में निकाल लेंगे दोनों का अंतर, यानी चौदह प्रतिशत बराबर दो सौ दस, एक प्रतिशत पंद्रह, तो फिफ्टी नाइन प्रतिशत निकालना कर रहा है, तो फिफ्टी नाइन इंटू पंद्रह, यही हो जाएगा आंसर। अब कह रहा है कि दो संख्याएं तीसरी संख्या से तीस प्रतिशत और चालीस प्रतिशत अधिक हो, तीसरी संख्या हम मान लेते हैं सौ, तो पहली संख्या एक सौ तीस हो जाएगा, है ना, और दूसरी संख्या एक सौ चालीस हो जाएगा। तो कह रहा है कि दूसरी संख्या पहली संख्या से कितना प्रतिशत का कितना प्रतिशत है, तो दूसरी संख्या कितना एक सौ चालीस और पहली संख्या पहली संख्या एक सौ तीस, एक सौ चालीस बटा एक सौ तीस, यहाँ पर कैलकुलेशन गलत है, एक सौ चालीस बटा एक सौ तीस गुना सौ, तो कितना प्रतिशत ही हो जाएगा। जब सॉल्व हम कर लेंगे तो देखेंगे कि एक सौ सात दशमलव सिक्स नाइन प्रतिशत हो जाएगा। अच्छा, वन बाई टू परसेंट का मान कितना होगा, वन बाई टू परसेंट यानी वन बाई टू और इतना का परसेंट ना, तो परसेंट जब है भिन्न निकालना है तो क्या करते हैं, भाग देते हैं, तो क्या हो जाएगा बटा गुना एक बटा सौ भाग देते हैं ना, और बराबर एक बटा दो सौ इतना हो जाएगा। अच्छा, ए का साठ प्रतिशत, ये देखिए ए का साठ प्रतिशत बराबर बी का तीन बटा चार है ना, ये दे रखा है, तो ए और बी का अनुपात निकालना है। ऐसे ए का तीन बटा पाँच, तीन से तीन कट गया, बी को इधर ले आएंगे, ए ए बटा बी करेंगे और इसके नीचे वाले को ऊपर ले भेज देंगे, यानी कि पाँच बटा चार। अब है कि सात सौ चालीस का पैंतीस प्रतिशत एक संख्या से चौंतीस अधिक है, ठीक है, तो उस संख्या का दो बटा पाँच कितना होगा, सात सौ चालीस का पैंतीस प्रतिशत, ओके, ये निकाल लेंगे, इतना में अगर चौंतीस अधिक है तो माइनस चौंतीस कर देंगे, नंबर आ गया इतना टू फाइव नाइन आ गया सॉल्व करके, और इसका दो बटा पाँच निकालेंगे तो ये हो जाएगा। किसी वस्तु के मूल्य में पहले दस प्रतिशत वृद्धि और उसके प्रतिशत बीस प्रतिशत की वृद्धि हो और अंतिम बढ़ा हुआ मूल्य तैंतीस। हाँ, तो बिल्कुल इजी है, पहले जैसा ही बिल्कुल। आप ये बताओ दस प्रतिशत प्लस बीस प्रतिशत प्लस दस गुना बीस यानी कि दो सौ बटा सौ, यानी बत्तीस प्रतिशत बढ़ गया। तो बत्तीस प्रतिशत बढ़ने का मतलब कि वो एक सौ बत्तीस हो गया, ठीक है। तो उसका बढ़ा हुआ मूल्य कितना है, एक सौ बत्तीस बराबर उसका बढ़ा हुआ मूल्य कितना है तैंतीस, यानी बत्तीस प्रतिशत एक सौ तैंतीस है ना। जब हम सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा कि वो संख्या पहले कितना था, प्रारंभिक मूल्य पच्चीस था, बाद में कितना हो गया, बढ़ करके तैंतीस हो गया।
ऐसा कर सकते हैं ना हम इसे, आप अगर नहीं समझे हो तो देखो कि बत्तीस प्रतिशत बढ़ा तो एक्स मान लेते हैं वो संख्या, एक्स का एक सौ बत्तीस परसेंट बराबर तैतीस है ना, तैतीस चौका यहाँ पच्चीस, तो एक्स बराबर पच्चीस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी वस्तु का दलाली की दर चार प्रतिशत से बढ़कर पाँच प्रतिशत होने पर दलाल की आय अपरिवर्तित रहती है, तो व्यापार में कितने की कमी आई। अच्छा आप देखो चार प्रतिशत था, अब पाँच हो गया, लेकिन ओवरऑल उसका कितना हो रहा है, कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, यानी कि चार प्रतिशत ही रह जा रहा है। तो कितना हुआ, एक प्रतिशत ना फर्क, एक प्रतिशत कितने पर, पाँच पर और गुना सौ, यानी कि बिजनेस में कितने की कमी आई, बीस प्रतिशत की। आ, यदि सात प्रतिशत लवण वाले बारह लीटर घोल को उबालकर चार लीटर पानी को बाष्पित कर दिया जाता है तो शेष बचे घोल की लवण पता है। अच्छा आप सोचो बारह लीटर था, लवण सात प्रतिशत था ना, लवण तो बाद में भी सेम रह जाता है, पानी वाष्पित किया गया है ना, चार लीटर की कमी आई यानी कि फिर हो गया कितना, आठ हो गया, ठीक है। तो क्या करना है, लवण का प्रतिशत निकालना है ना, लवण सात प्रतिशत था, टोटल कितना हो गया बारह, बारह बटा आठ हो गया टोटल, और इसका बारह बटा आठ का सात प्रतिशत जब हम निकाल लेते हैं तो टेन पॉइंट फाइव प्रतिशत ये हो गया पानी में लवण की प्रतिशतता। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हम देखेंगे। किसी वस्तु पर दलाली चार प्रति, अच्छा सॉरी ये हो गया। सेब के मूल्य में पच्चीस प्रतिशत कमी होने पर एक ग्राहक को दो सौ चालीस रुपये में दो के जी अधिक सेब मिलता है, घटा हुआ मूल्य ज्ञात करें। क्या कह रहा है इसमें कि मूल्य में पच्चीस प्रतिशत की कमी आ रही है, है ना, तो ग्राहक को दो सौ चालीस में दो के जी अधिक सेब मिल रहा है। अच्छा आप ये देखो कि अगर दो सौ चालीस में दो के जी अधिक मिल रहा है तो एक सौ बीस में कितना के जी अधिक मिलता, एक के जी अधिक मिलता। एक सौ बीस का जो है पच्चीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। एक सौ बीस तो बढ़ा हुआ मूल्य है ना, एक सौ बीस का अगर पच्चीस प्रतिशत तीस हो जाएगा तो यही इसका जवाब हो जाएगा। इसे आप दूसरे तरीके से भी देख सकते हो, लेकिन दूसरे मेथड से देखने से बेटर है। इसका सबसे अच्छा मेथड मुझे यही लगता है, जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है ना कि इतना के इतना रुपया में दो के जी अधिक सेब मिलेगा, इस तरीके का। तो हम अगर इस मेथड से बनाते तो हमेशा जो वर्तमान आएगा इसका रेट, करंट रेट जो पूछेगा आफ्टर दिस कमी होने के बाद या बढ़ने के बाद, वो रेट इससे निकलेगा। और इजी भी है, जैसे एक के जी आप देख लो यहाँ पर कि एक के जी, अभी भी मैं आपको समझा चुकी, एक के जी मान लो दो दो सौ चालीस में दो के जी अधिक सेब लेता है, तो एक के जी सेब कितना मिलेगा अधिक, एक सौ बीस में एक के जी सेब अधिक लेगा, ठीक है, एक सौ बीस के जी में एक के जी सेब अधिक लेगा। अभी जो ये है, जो मूल्य बढ़ा है, जो मूल्य में कमी आई है वो पच्चीस प्रतिशत क्या आई है, तो एक सौ बीस का हम, एक सौ बीस का हम जब पच्चीस प्रतिशत निकालेंगे तो तीस हो जाएगा, और यही तीस रुपया जो हो जाएगा इसका करेंट प्राइस रह जाएगा, है ना। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, एक परीक्षा में बयालीस प्रतिशत गणित, बावन प्रतिशत अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए, दस प्रतिशत दोनों में अनुत्तीर्ण हुए, तो दोनों विषयों में इतना उनसठ सौ अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए, तो कुल अभ्यर्थियों की संख्या। देखो फ्रेंड्स, इसे हम फेल फेल के बनारक पर भी बना सकते हैं, पास पर भी बना सकते हैं। अच्छा आप ये देखो, बयालीस प्रतिशत फेल हुआ, यहाँ देखो मैथ और यहाँ इंग्लिश, इसमें बावन प्रतिशत हुआ और इसमें कितना हुआ, सत्रह प्रतिशत हो गया। ओके, अब हम देखेंगे, पहले एक रूल तो पहले आपको मैं बता चुकी हूँ, दूसरा रूल भी आज इस वाले को तो डिस्क्राइब कर ही चुकी हूँ आज के डेट में, है ना। तो पहले हम क्या करेंगे, पूरे फेल वाले को जोड़ लेंगे। ओके, तो फेल forty two plus fifty two और माइनस सेवनटीन बताया था, N A plus N B minus A union A intersection B equals to N A union B होता है। ऐसे करेंगे तो सतहत्तर प्रतिशत हो जाएगा। अच्छा आप ये बताओ, ये सतहत्तर प्रतिशत फेल वाले का है ना, तो पास कितने हुए, तेईस प्रतिशत, और तेईस प्रतिशत बराबर उनसठ सौ दिया हुआ है, तो एक प्रतिशत तीन सौ, सौ प्रतिशत तीस हज़ार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे कि किसी कक्षा में फिफ्टी टू, सेवेंटी टू प्रतिशत विद्यार्थी विज्ञान साइंस और चौवालीस प्रतिशत गणित चुना। यदि प्रत्येक विद्यार्थी ने जीव विज्ञान तथा गणित में से कम से कम एक विषय चुना तो चालीस प्रतिशत ने दोनों विषय चुना हो। ठीक है, चालीस प्रतिशत ने क्या किया हो, दोनों विषय चुना हो, तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। ओके, अब हम देखेंगे कि यहाँ देखो, सॉरी चालीस प्रतिशत नहीं, चालीस विद्यार्थियों ने। ओके, तो अब फ्रेंड्स आप देख लो, आपको पहले भी बताया था N A union B minus क्या होता है, N A union B equals to होता है N A plus N B minus N A intersection B. Intersection मतलब दोनों कंबाइन वाला, ये तो हमेशा सौ ही रहेगा ना, एन ए यूनियन बी तो हमेशा सौ रहेगा। ओके, उसी कारण से हम ये वाला से सॉल्व करते हैं। अच्छा, साइंस और मैथ दोनों का मिलाकर के एक सौ सोलह हो जाएगा, है ना। अभी देख लो कि टोटल होता कितना है, सौ प्रतिशत होता है। ओके, तो इसमें से अगर सौ माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह प्रतिशत। ये सोलह प्रतिशत जो कॉमन है, यहाँ होगा ना सोलह प्रतिशत जो कॉमन है, तो सोलह प्रतिशत बराबर चालीस दिया है, एक प्रतिशत बराबर पाँच बटा दो, तो सौ प्रतिशत बराबर ढाई सौ आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी विद्यालय में लड़के और लड़कियों का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि बीस प्रतिशत लड़के और तीस प्रतिशत लड़कियां छा-, छात्रवृत्ति प्राप्त करते। अच्छा आप ये बताओ, बीस प्रतिशत अगर छात्रवृत्ति प्राप्त करते तो अस्सी प्रतिशत प्राप्त नहीं करते हैं, और तीस प्रतिशत प्राप्त करते हैं मतलब सत्तर प्रतिशत नहीं प्राप्त करते हैं, तो छात्रवृत्ति न लेने वालों का प्रतिशत कितना है? ओके, अच्छा हम टोटल नंबर अगर तीन मान लेते हैं तो तीन का अस्सी प्रतिशत न लेने वालों में है और दो का सत्तर प्रतिशत न लेने वालों में है, यानी टोटल कितना हो गया, सॉल्व कर लेंगे तो टू पॉइंट फोर और वन पॉइंट फोर यानी कि थ्री पॉइंट एट। टोटल कितना में, टोटल तीन दो पाँच में ना, पाँच में और इतना गुना सौ प्रतिशत में निकालना है तो सेवेंटी एट हो जाएगा। ओके, सॉरी सेवेंटी सिक्स हो जाएगा उसको सॉल्व करने पर, कोई दिक्कत। अच्छा आप लोगों को कल मैंने एक ये भी बताया था ना कि अगर प्रतिशत ऐसे दिया हो तो हम, अगर वैसे नहीं करना हो तो हम डायरेक्ट, डायरेक्ट प्रतिशत से मल्टीप्लाई करके यूनिट में भी कर सकते हैं, पर उससे बेटर है ये कर लो आप। पॉइंट भी कौन सा बहुत बड़ा पॉइंट है, नॉर्मल है, कर सकते हैं। एक क्वेश्चन है, एक परीक्षा में ए और बी की अपेक्षा, ए को बी की अपेक्षा पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक मिले और उसने बी को सी की अपेक्षा दस प्रतिशत कम मिले और सी को डी की अपेक्षा पच-, पंद्रह प्रतिशत कम मिले, तो डी को पाँच सौ अंक मिले और पाँच सौ में से तीन सौ बीस अंक मिले, तो ए को कितने अंक मिले? अच्छा, ऐसा क्वेश्चन जो होता है ना, सिर्फ हमारा टाइम टेकिंग होता है, अगर हम प्रोसेस से चले तो बहुत ही ईजी तरीके से बन जाएगा। फाइनली हमारा ध्यान किस पर रहेगा, वो रहेगा तीन सौ बीस अंक मिल गया ना। अगर हम इन सभी का रेशियो बराबर कर देते हैं, एक बराबर में रेशियो ले आते हैं, तो बहुत ही ईजिली ये सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें, है ना।
फिर आप इसमें देखिए, इसमें क्या करेंगे, अलग अलग रेशियो दे रखा है। अच्छा आप ये बताओ, कंपैरिजन कर रखा है, ए को क्या है पच्चीस प्रतिशत अधिक मिलता है, तो ए को बी का पच्चीस प्रतिशत, अगर बी को सौ मिलता तो ए को एक सौ पच्चीस मिलता क्या? बी को सौ तो ए को एक सौ पच्चीस मिलता, यानी कि ए अगर दोनों को डिवाइड करेंगे तो ए का रेशियो पाँच और चार हो जाएगा, ए और बी का रेशियो पाँच और चार हो जाता है ना। अब दूसरा कह रहा है कि बी को सी से दस प्रतिशत कम मिलता है, बी और सी है, अगर बी सी को सौ मिलता तो बी को नब्बे मिलता, यानी इनका रेशियो नौ और दस हो जाता। अच्छा अगर इसमें कह रहा है कि सी को डी की अपेक्षा पच्चीस अधिक मिल रहा है तो डी सौ तो सी को एक सौ पच्चीस मिलता है, यानी कि इनका रेशियो पाँच अनुपात चार हो जाता। रेशियो तक का तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा अब आप ये बताओ, ये बी यहाँ देखिए, ये बी बी है, यहाँ सी सी है। ऐसे तो मैं इस वाले चैप्टर को एक अलग से जब डिस्क्राइब करूँगी रेशियो एंड प्रोपोर्शन में तो एक अलग ही शॉर्टकट मेथड बताऊंगी, पर यहाँ पर समझने के लिए आप समझ लीजिए। आप ये बताओ, ये दोनों को अगर हम बी बी को इक्वल कर देते हैं, इन दोनों को इक्वल कर देते हैं तो हो जाएगा सही, यानी इस नौ से हम यहाँ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ये भी छत्तीस हो जाएगा। और, और देखो आप, ये चार है तो इस चार से हम यहाँ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कर सकते हैं ना, तो ये छत्तीस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं ना। अच्छा अब आप ये बताओ, अगर ये छत्तीस हो जाएगा तो ये भी तो चालीस हो जाएगा, दस भी तो चालीस हो जाएगा। अच्छा अब ये चालीस हो जाएगा और यहाँ भी सी है, यहाँ भी सी है, दोनों सी को इक्वल करेंगे। यहाँ जब चालीस हो जाएगा तो पाँच को भी तो हम चालीस करेंगे, तो पाँच को चालीस करने के लिए कितना से मल्टीप्लाई करना होगा, पाँच को चालीस से मल्टीप्लाई का चालीस करने के लिए आठ से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ओवरऑल रेशियो इसका निकल जाएगा। अब रेशियो देखिए क्या निकलेगा, यहाँ हम नौ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना, तो यहाँ हो जाएगा नौ पचे पैंतालीस और नौ चौका छत्तीस, यहाँ हो जाएगा छत्तीस और चार से नीचे में मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो चालीस, और यहाँ हो जाएगा चालीस और बत्तीस, यही ना, यानी A is to B is to C is to D क्या हो जाएगा, पैंतालीस अनुपात छत्तीस अनुपात चालीस अनुपात बत्तीस। फ्रेंड्स आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये चीज़ आपको समझ में आया कि नहीं, नहीं आएगा तो इसके जस्ट बाद हम रेशियो एंड प्रोपोर्शन का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। उसमें इस चीज़ को मैं बहुत ही अलग-अलग तरीके से बताऊंगी कैसे कैसे रेशियो निकाला जा सकता है, उसमें अच्छे से डिस्क्राइब करूंगी इसे, ठीक है। ये बत्तीस। अच्छा आप यहाँ देखो कि डी को पाँच सौ में से बत्तीस अंक मिले, कह रहा है ना, तो डी को अगर बत्तीस यूनिट, बत्तीस यूनिट आ गया इसका और इतना बराबर है तीन सौ बीस, तो एक यूनिट बराबर दस अंक हो गया।
तो कह रहा है कि ए को कितने अंक मिले? ए का तो 45 यूनिट है ना, 45 यूनिट बराबर कितना हो जाएगा? 450। तो कितना अंक मिले, कितने अंक मिले? तो 450 अंक मिले। अगर कहता कि कितने प्रतिशत मिले तो 500 है ना टोटल, तो 450 बटा 500 गुना 100 कर देते, यानी 90 प्रतिशत मिल जाता। लेकिन यहाँ अंक कह रहा है तो अंक हम हमारा 450 हो गया। यदि 120 एक संख्या का 20 प्रतिशत है तो उस संख्या का 120 प्रतिशत कितना होगा? अच्छा ठीक है, 120 एक संख्या का 20 प्रतिशत यानी 20 प्रतिशत बराबर 120, तो 100 बराबर 6, तो 120 प्रतिशत उसका कितना होगा? 720। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, राकेश जी अपनी आय का 75 प्रतिशत खर्च करता है और शेष बचा लेता है। 75 खर्च कर रहा है तो बचेगा कितना? 25 प्रतिशत, ठीक है। अब है उसकी आयु में 20 प्रतिशत वृद्धि हो जाने पर, आय में, सॉरी आयु नहीं, आय में 20 प्रतिशत की वृद्धि हो जाने पर, आय मान लो कि 120 है, तब खर्च में 10 प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, यानी खर्च कितना हो जाएगा उसका, खर्च में 10 प्रतिशत वृद्धि कर लेते हैं, यानी 30 प्रतिशत हो जाएगा। ओके, जब ये कह रहा है, जब यहाँ क्लियर कह रहा है कि आय में 20 प्रतिशत की वृद्धि होने पर यानी 120 हो गया, तो खर्च में 10 प्रतिशत वृद्धि कर लेता है। खर्च था कितना? 75, तो 75 में अगर वो 10 परसेंट की वृद्धि कर लेता है, 75 का 10 परसेंट सेवन पॉइंट फाइव, यानी कि टोटल खर्च उसका कितना हो जाएगा? एटी टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। ठीक है, तो बचत कितना हो जाएगा? एक सौ बीस माइनस एटी टू पॉइंट फाइव यानी सैंतीस दशमलव पाँच। तो उसकी बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? बचत में वृद्धि कर रहा है तो ये देखिए कि इतना में से अगर 25 माइनस करेंगे तो बारह दशमलव पाँच होगा, बारह दशमलव पाँच, तो बचत पहले का 25 था, बारह दशमलव पाँच बटा पच्चीस गुना सौ, अगर ऐसे हम निकालेंगे तो यहाँ हो जाएगा जीरो तो पचास प्रतिशत हो जाएगा आंसर, है ना, सॉल्व कर लेंगे तो। अच्छा, अगला क्वेश्चन है कि ए सी से पचास प्रतिशत बड़ा है, ए क्या है? सी से पचास प्रतिशत बड़ा है और बी सी से पच्चीस प्रतिशत बड़ा है। सी दोनों में कॉमन है ना, तो हम सी को सौ ले लेते हैं तो बी एक सौ पच्चीस हो जाएगा और ए एक सौ पचास हो जाएगा। तो कह रहा है कि ए बी से कितना बड़ा है, तो ए बी से कितना बड़ा है? एक सौ पचास माइनस एक सौ पच्चीस यानी कि पच्चीस, तो पच्चीस और बटा किससे, बी से बड़ा है ना, तो बटा एक सौ पच्चीस गुना सौ यानी कि बीस प्रतिशत।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी संख्या का दो बटा पाँच का एक तिहाई, यानी x कोई संख्या ले लेते हैं तो इसका दो बटा पाँच का एक तिहाई का तीन बटा सात पंद्रह है, तो उस संख्या का चालीस प्रतिशत। पहले तो हम x का वैल्यू निकाल लेंगे, ये कट गया है ना, दो बटा पाँच का तीन बटा सात, ठीक है। ऐसे करेंगे x बराबर फिर पंद्रह गुना सात गुना पाँच बटा दो, ये संख्या हो गया, और इसका पंद्रह गुना पैंतीस बटा दो और इसका चालीस प्रतिशत, चालीस किसी संख्या के चालीस प्रतिशत कितना होता है फ्रेंड्स, फटाफट कम, कमेंट बॉक्स में बताइए। चालीस प्रतिशत बराबर दो बटा पाँच कल बताया था ना हमने, बीस प्रतिशत एक बटा पाँच, दो बटा पाँच, ठीक है। ये से ये कट गया, यहाँ सात हो गया, पंद्रह सते पचहत्तर, एक सौ पाँच हो गया आंसर इसका। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अच्छा, ये हमारा इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। संख्या तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत सौ है तो वह मूल्य संख्या क्या होगा? ठीक है, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत का मतलब एक बटा तीन हमने बताया था, सबसे स्टार्टिंग का लेक्चर आप याद करो, लेक्चर नंबर वन में एक बटा तीन होता है। तो अगर कोई संख्या x है तो x का एक बटा तीन सौ दिया है तो संख्या कितना हो जाएगा, x बराबर तीन सौ हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये हमारे इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है और हमने अभी तक के जितने भी क्वेश्चंस आते हैं अलग-अलग तरीके के, हर तरीके का क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया है। अगर इसके अलावा भी किसी तरीके का, किसी टाइप का क्वेश्चन अगर छूट जाता हो तो आप कमेंट बॉक्स में वैसे क्वेश्चन को आप लिख करके बता सकते हैं, जिसका सॉल्यूशन भी मैं भेज दूंगी, या फिर कोशिश करूँगी कि अगर ज़्यादा क्वेश्चन छोटे हो तो एक और लेक्चर में उस तरीके का क्वेश्चन मैं आपसे सॉल्व करवा दिया जाऊँगी। और इसके अलावा फिर आगे से देखते हैं, आगे से ratio and proportion chapter start करूँगी, जिससे आपको आगे समझने में काफ़ी हेल्पफुल होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, शेयर किया करें, जिससे कि दूसरे लोग भी पढ़ सके अभी के टाइम में, तो उससे किसी को अगर बेनिफिट हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। और अगर आपको पसंद ना आए तो आप डिसलाइक कर दिया करें, और डिसलाइक जब भी करें तो आप एक बार रीज़न ज़रूर बता दिया करें कि इसमें क्या कमी है। वैसे भी आप कमेंट बॉक्स में हमारी कमी बता सकते हो कि क्या कमी है, जिसे हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे इम्प्रूव करने का। Thank you friends for watching. जय हिंद, जय भारत।